हेलो फ्रेंड्स तो आप कैसे हैं? आई होप आप अच्छे ही होंगे। तो आज हम डिस्कस करेंगे पॉलिटिकल का एक टॉपिक है, बहुत इंपॉर्टेंट कानूनी धाराओं के बारे में। तो आज हम इसके बारे में डिस्कस करेंगे क्योंकि मुझे लगा कि ये टॉपिक जो है, इससे रिलेटेड जो क्वेश्चंस होते हैं वो बहुत ज़्यादा पुटअप होते हैं हर बार। जैसे कि यूपीएससी, नेट हुआ, आईएएस की तैयारी जो लोग कर रहे हैं और कांस्टेबल वगैरह में ये क्वेश्चंस जो होते हैं वो पुटअप होते हैं हर बार। तो मैंने सोचा कि क्यों ना आज इसी पे डिस्कस कर लिया जाए। इसी के साथ मैं आपको एक चीज़ और बताना, बता देना चाहती हूँ कि इसी के साथ मैं भारतीय संविधान के कुछ क्वेश्चंस हैं वो भी डिस्कस करूँगी आज इसी वीडियो में आपके साथ। और मैंने इसी के साथ भारतीय संविधान का विकास, प्रस्तावना है, वह भारतीय संविधान की जो अनुसूचियाँ हैं जितने भी, वो डिस्कस की है। तो मैंने डिस्क्रिप्शन के जस्ट नीचे लिंक दे रखी है मैंने, उसमें जाके आप मेरे वो, वो वीडियो भी अगर देखेंगे तो आपको बहुत ज़्यादा हेल्प मिलेगी। तो ज़्यादा टाइम ना वेस्ट करते हुए आज का वीडियो हम स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों ये कुछ जो कानूनी धाराएं हैं वो लगा, कब लगाई जाती है? जब कोई जान माल की हानि होती है या कोई काम जो किया जाता है, जब धाराएं लगाई जाती है, ठीक है। इसी के साथ में क्या है कि भारतीय संविधान में जितनी भी धाराएं हैं वो लिखित रूप में लिखी लिखित रूप में है सारी, जिसका कानूनी रूप से पालन किया जाता है, ठीक है, हर एक आम नागरिक व्यक्ति करता है। तो आइए, तो फर्स्ट धारा है धारा 300। धारा 300 कब लगाई जाती है? जब हत्या करना, यानी कि हत्या करने के जुर्म में धारा 300 लगाई जाती है। ये ऐसी धारा है जिसमें ना दंड भी मिलता है इस धारा के तहत, धारा 300 के तहत, ठीक है। इसके बाद में नेक्स्ट है धारा 302। धारा 302 कब लगाई जाती है? तो दोस्तों ये है हत्या का दंड। हत्या के दंड में दंड जब मिलता है ना किसी की हत्या करने के बाद, तो धारा 302 लगाई जाती है। तो ये तो आपको आसानी से याद हो जाएगा। इसके बाद में है धारा 307। ये धारा कब लगाई जाती है? तो हत्या की कोशिश करना, यानी कि किसी की, जब कोई व्यक्ति हत्या की कोशिश करता है किसी को मारने की, जब धारा तीन सौ, तीन सौ सात लगाई जाती है, ठीक है। इसी के साथ है कि धारा 376, ये धारा कब लगाई जाती है? बलात्कार करना, यानी कि किसी का बलात्कार किया जाता है, है ना, महिला या स्त्री जो भी लड़की होती है, जब ये धारा लगाई जाती है। और इसके तहत बहुत ज़्यादा जुर्माना भी लगता है अधिक, और काफ़ी लंबी सज़ा भी मिलती है एक व्यक्ति को, ठीक है। तो इसी के बाद में है नेक्स्ट धारा है धारा तीन सौ छिहत्तर डी। ये धारा कब लगती है? ये धारा क्या होती है? दोनों सेम ही होती है वैसे, बस डी में क्या होता है, सामूहिक बलात्कार, यानी कि ग्रुप में जो बलात्कार, एक से अधिक लोगों के द्वारा किया गया बलात्कार जब किया जाता है, जब ये धारा तीन सौ छिहत्तर डी लगती है, ठीक है। इसके तहत तो और भी बड़ा दंड मिलता है। इसके बाद में धारा 377, ये धारा कब लगाई जाती है? ये अप्राकृतिक कृत्य है, यानी कि अप्राकृतिक यानी कि जो भूमि वगैरह होती है उस पर हानि वगैरह पहुंचाने पे ये जो 377 धारा लगाई जाती है, जिसके तहत भी जुर्माना लगता है, ठीक है। इसके बाद में नेक्स्ट धारा है धारा तीन सौ पचानवे।
जिसमें डकैती करना, डकैती करने के या चोरी करना, है ना, डकैत वगैरह कुछ जाते हैं तो जब ये तीन सौ पचानवे धारा लगाई जाती है। इसके बाद में धारा तीन सौ छियानवे। छियानवे कब लगती है? जब डकैती के दौरान हत्या, जब डकैती के दौरान एक से अधिक लोगों की हत्या करने के जुर्म में ये तीन सौ छियानवे धारा लगाई जाती है। इसमें जुर्माना भी होता है, प्लस जेल की सजा भी सुनाई जाती है, ठीक है, और फांसी की सजा भी हो सकती है, ऐसा भी होता है कानून रूप से। इसके बाद में है धारा एक सौ बीस डी, ये धारा कब लगाई जाती है, ठीक है, तो डी ये जो मतलब कै के रूप में या ए बी सी डी के रूप में जो बातें जाते हैं, इसमें भी बहुत सारी धाराएं होती हैं। तो षड्यंत्र करना या रचना, यानी कि कोई भी षड्यंत्र यानी कि छल कपट जो कहते हैं ना, किसी को साजिश के रूप में फंसाने के जुर्म में धारा 120 लगाई जाती है, जिसमें भी बहुत बड़ा मतलब जुर्माना भी लगता है और दंड भी मिलता है कुछ समय के लिए, छः से बारह महीने के लिए इसमें क्या है कि जेल में रखा जाता है। इसके बाद में धारा तीन सौ पैंसठ, ये धारा जब लगती है जब अपहरण करना, अपहरण जब किया जाता है किसी व्यक्ति को, अपहरण यानी कि किसी व्यक्ति को उठा ले जाना, अपहरण ही कहला जाता, कहलाता है वो, तो ये धारा तीन सौ पैंसठ जब लगाई जाती है। तो दोस्तों क्वेश्चन कैसा भी हो सकता है कि आपसे अपहरण करने के जुर्म में कौन सी धारा लगती है या फिर धारा तीन सौ पैंसठ किस में लगाई जाती है, तो क्वेश्चन कैसा भी आ सकता है आपके पास, ठीक है, आपको फोकस करना है। अगर आप अभी समझ लेंगे तो आपको बार-बार याद करने की भी ज़रूरत नहीं है, ठीक है। इसके बाद में धारा 201, ये धारा कब लगाई जाती है? सबूत मिटाना, यानी कि जब कोई मतलब हत्या वगैरह की जाती है या कोई षड्यंत्र वगैरह रचा जाता है तो सबूत वगैरह मिटा दिए जाते हैं, जब ये सबूत मिटाने के जुर्म में दो सौ एक धारा लगाई जाती है, इसमें भी सजा सुनाई जाती है तीन, तीन महीने की या छः महीने की, ठीक है, और जुर्माना भी लगता है। इसी के साथ में है अगली धारा है 412, 412 धारा कब लगाई जाती है? तो ये धारा छीना झपटी यानी कि खींचातानी छीना झपटी के जुर्म में ये धारा 412 लगाई जाती है। इसके बाद में धारा 378, चोरी करना, किसी के घर में चोरी करने के जुर्म में धारा 378 लगाई जाती है, ठीक है। इसके बाद में धारा 309, धारा 309 कब लगाई जाती है? आत्महत्या की कोशिश करना में जब स्वयं व्यक्ति आत्महत्या कर लेता है तो उसमें 309 की धारा लगती है, ठीक है। और इसमें क्या होता है कि पुलिस की जो देख रेख वगैरह ज़्यादा होती है इसमें, कि छानबीन ज़्यादा करती है इस धारा के तहत पुलिस, ठीक है। इसके बाद में है धारा 310, ये धारा कब लगाई जाती है? ठगी करना है, यानी कि कोई दुकानदार वगैरह होता है या जो ठगी करता है, ठग लेता है या भ्रष्टाचार अधिक फैलता है, जब ठगी के जुर्म में क्या होता है 310 की धारा के तहत जुर्माना भी लगता है वह सजा भी मिलती है, ठीक है, है ना, कार्रवाई होती है एक तरीके से। इसके बाद में धारा 312, ये धारा कब लगाई जाती है?
गर्भपात करना व करवाना, यानी कि अगर कोई महिला का गर्भपात महिला करती है या कोई उससे ज़बरदस्ती करवाता है है ना, या फिर मशीनी जांच से कोई गर्भपात होता है, तब ये धारा 312 लगती है और इसकी सज़ा बहुत अधिक मिलती है गर्भपात करवाने की भी, ठीक है। इसी के बाद में नेक्स्ट धारा है धारा तीन सौ इक्यावन। ये धारा किसमें लगाई जाती है? हमला करना, किसी व्यक्ति के ऊपर हमला करना, है ना, या पीछा करना, मतलब हमला करना या पीछा करना एक ही बात होती है, तो उस रूप में तीन सौ इक्यावन धारा लगाई जाती है, ठीक है। इसमें एक बार एक तरीके से ये धारा में मतलब जुर्माना भी लगता है, ठीक है। इसी के बाद में धारा चार सौ निन्यानवे, धारा चार सौ निन्यानवे जब लगाई जाती है, जब जान माल की हानि का खतरा करना, यानी कि खुद की जब एक व्यक्ति की लड़ाई वगैरह हो जाती है तो उसको अगर जान माल की हानि हो तो वो कानूनी रिपोर्ट के रिपोर्ट करवा सकता है, जिसमें धारा चार सौ निन्यानवे लगाई जाती है, ठीक है दोस्तों। तो आई होप आपको ये समझ में आया होगा कि कानूनी धाराओं के बारे में। अब हम क्या डिस्कस करेंगे कि भारतीय संविधान से रिलेटेड पॉलिटिकल के कुछ आ, क्या है क्वेश्चंस हैं जो कि पूछे जाते हैं और जा सकते हैं, तो इसलिए मैं आपसे वो डिस्कस करूंगी अब, है ना, भारतीय संविधान की विधि वगैरह या सभा से रिलेटेड, ठीक है। तो दोस्तों ये है कुछ क्वेश्चंस जो कि मैं आपके साथ डिस्कस करने वाली थी, मैंने बताया था। इससे पहले मैं एक चीज़ और बता देना चाहती हूँ कि ये जो भारतीय जो ये संविधान सभा है ना, है ना, इसके विकास से लेकर कुछ ये जो टॉपिक है उस पर मैंने डिटेल में मतलब डिस्कस किया है, तो मेरी वीडियो के जस्ट नीचे डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दे रखी, तो उसमें जाके आप देखिए, जिससे आपको बहुत ज़्यादा हेल्प मिलेगी। तो देखिए ये जो फर्स्ट क्वेश्चन है वो है भारतीय संविधान के ऐतिहासिक काल का प्रारंभ, यानी कि ऐतिहासिक काल का प्रारंभ कब हुआ था, है ना। तो ये हुआ था 1600 ईसा पूर्व में हुआ था, ईस्वी में, ठीक है। इसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन है कि रेगुलेटिंग एक्ट, रेगुलेट जो एक्ट हुआ था कब पारित किया गया, वह उच्च न्यायालय की स्थापना का प्रावधान, स्थापना का प्रावधान हुआ, यानी कि जब उच्च न्यायालय का जो अधिनियम है उसका प्रावधान कब हुआ था, तो 1773 में, 1773 में हुआ था, रेगुलेट जो एक्ट है उसके तहत, एक्ट के दौरान हुआ था, उच्च न्यायालय का जो प्रावधान का अधिनियम हुआ था, ठीक है। इसके नेक्स्ट क्वेश्चन है महारानी विक्टोरिया को भारत की सामग्री कब दी, मतलब कब दी गई थी, तो उस समय महारानी विक्टोरिया को अट्ठारह सौ अट्ठावन में दी गई थी, ठीक है।
इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है 1909 में भारत शासन अधिनियम को क्या कहा गया? मार्ले मिंटो सुधार कहा गया था। किसको? 1909 में भारत शासन अधिनियम को। ठीक है, इसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत की संविधान सभा गठित करने का आधार था। तो इसका आधार था कैबिनेट मिशन। क्या था कि भारत की संविधान सभा का गठन करने का आधार था कैबिनेट जो मिशन हुआ था, मिशन योजना 1946 जो कि हुई थी। ठीक है, योजना लिख दिया मैंने। इसके बाद में है कि कैबिनेट मिशन के मुखिया थे तो कौन थे? तो नाम मैं जान, नाम बताती हूँ मैं आपको। लॉर्ड कौन थे दोस्तों? लॉर्ड पार्थिक लॉरेंस। ठीक है, मुखिया थे उस टाइम कैबिनेट मिशन के। इसके बाद में है कि संविधान सभा में किस प्रांत का प्रतिनिधित्व है ना अधिक हुआ, किस प्रांत का? तो संयुक्त प्रांत का प्रतिनिधित्व अधिक हुआ था। संयुक्त यानी कि जैसे कि आपको एक साथ रहने वाले का प्रतिनिधित्व अधिक हुआ था। ठीक है, इसके बाद में डॉक्टर बी आर अंबेडकर का निर्वाचन कहाँ से हुआ? तो पश्चिम बंगाल से। मतलब वो लड़े थे या उन्होंने जो भी किया था योजनाएं वगैरह, वो पश्चिम बंगाल से ही स्टार्टिंग हुई थी उनकी निर्वाचन। फिर है ब्रिटिश संसद में भारतीय स्वतंत्रता स्वतंत्रता अधिनियम प्रस्तावित हुआ, तो कब हुआ था? स्वतंत्र जो अधिनियम हुआ था ना ब्रिटिश से भारत में, वो कब हुआ था? तो 4 जुलाई को हुआ था 1947 में। ठीक है दोस्तों, इसके बाद में है नेक्स्ट, ये जो क्वेश्चंस है ना ये काफ़ी बार पुशअप पुटअप हो चुके हैं, इसलिए मैंने आपको ये बताए हैं। और कुछ क्वेश्चन ऐसे भी बताए हैं जो हो सकते हैं, है ना। अब इसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय भारत स्वतंत्रता अधिनियम कब स्वीकार किया? स्वतंत्रता का जो अधिनियम है ये तो क्या है कि प्रस्तावित किया गया था, है प्रतिनिधित्व में, ये वाला संसद में मतलब, और ये स्वीकार कब किया गया तो 18 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस में किया गया था, सैंतालीस में, ठीक है, अधिनियम को। तो दोस्तों इसी तरीके से ये जो क्वेश्चंस थे कुछ कौन से भारतीय संविधान की मूल विधियों के, यानी कि संवैधानिक विकास व संविधान सभा के, तो ये क्वेश्चंस जो कि हैं कंप्लीट हो चुके हैं। I hope आपको जो कानूनी धाराएं हैं और ये क्वेश्चन समझ में आए होंगे। तो दोस्तों अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम हो तो आप कमेंट करके मुझे बता सकते हैं, और अगर आपको पॉलिटिकल से रिलेटेड कोई भी जो टॉपिक है, अगर आपको कोई प्रॉब्लम है या फिर आपको कुछ जानना है और क्वेश्चंस वगैरह, तो आप मेरे को कमेंट में बता सकते हैं, जिससे हम उस टॉपिक पे भी डिस्कस करेंगे। मैं कोशिश करूँगी डिस्कस करने की। तो आज के लिए इतना ही, अब हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.